आज किस वीडियो को टापिक है दोस्तों कि why motor rated in kilowatt motor की rating kilowatt में क्यों होती है आपने अक्सर सर्च किया होगा और पढ़ा भी होगा कि जो हमारा transformer होता है उसकी rating जो होती है वा kva में ही होती है interview में भी यह question पूछा जाता है कि transformer की rating kva में क्यों होती है लेकिन interview में आपसे यह question भी पूछा जा सकता है कि जो हमारा motor होता है उसकी rating kilowatt में क्यों होती है तो इस पूरी वीडियो के आप ध्यान पूरोग देख लेते हैं तो आपको यह concept अच्छे से clear हो जाएगा पहली बात समय लिए कि जो हमारा kva होता है इसमें क्या चीज होती है active power भी होती है प्लस reactive power भी होती है दोनों मिल करके हमारा kva बनता है ठीक है तो यह चीज तो होती है हमारे kva में तो transformer जो हमारा होता है उसमें active power और reactive power दोनों मिलते हैं transformer क्या करता है कि जो voltage होती है उसको अप कर देता है और डाउन कर देता है यही काम यह करता है ट्रांसफार्मर हमारा और कोई भी काम हमें नहीं मिलता है इससे हम क्या करते हैं सिंपल हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है उसको हम इंपूट सप्लाई देते हैं और आउपूट में हम बोल्टेज को जैसी हमें जो रोत होती है वैसा हमें मिल जाता है आप चाहिए या डाउन चाहिए इसलिए transformer हमारा step up होता है transformer हमारा और step down होता है उसकी रेटिंग किलो वाट में क्यों होती है देखिए जो हमारी motor होती है motor में जब हम supply देते हैं तो इसमें क्या होता है? इसमें क्वाल बनी हुई होती है. यह क्वाल क्या करती है? जैसे ही इसके अंदर सप्लाई देते हैं तो इसके अंदर magnetic field generate हो जाती है और इसमें हमारा rotor पड़ा हुआ होता है. तो जैसे ही magnetic field इसके अंदर लब होती है तुरंत यह रोटर हमारा घूमने लगता है तो इसके अंदर जो यह magnetic field जो होती है यह बनना और प्लस maintain रहना यह दोनों काम reactive power के कारण ही होता है मतलब जैसे ही आपने supply दी मोटर के अंदर इसके अंदर magnetic field generate हुई तो वह magnetic field जब generate होती है तो वह और प्लस वह magnetic field maintain रहती है क्योंकि अगर magnetic field maintain नहीं रहेगी इसके अंदर लगातार बनी नहीं रहेगी तो मोटर का जो हमारा rotor है वह लगातार घूमता नहीं रहेगा मोटर का रोटर रुख जाएगा अगर एक बार अपने अपने सप्लाई दी उस वक्त अगर क्यों magnetic field बनी उसके वाद यह magnetic field खतम हो जाए तो मोटर हमारी घूमेगी नहीं तो वही बात है कि magnetic field बनना और प्लस वह maintain रहना यह दोनों काम जो हमारा वह reactive power की वज़े से होता है तो अब बात यह आती है कि यहाँ पर तो confusion हो गई कि जो हमारा transformer होता है उसमें active power और प्लस reactive power होता है और जो हमारी मोटर होती है इसमें भी active power और reactive power दोनों होती है, तो दोनों में हमारे active और reactive power दोनों होते हैं, तो इसकी rating जो होती है, वह kVA में होती है, और इसकी rating kilowatt में होती है, ऐसा क्यों यह question आ जाता है, तो देखे, इसका बहुत ही simple sensor यह होता है, जो हमारा transformer होता है, इसमें जब हम supply को देते हैं, तो वह क्या करता है, जो उसमें जो supply होती है उसको up कर देता है या down कर देता है बस यही दोनों काम करता है इस से हमें मतलब जो हम input में देते हैं जो चीज हम देते हैं electrical energy हम input में देते हैं और इसके output में electrical energy ही मिल जाती है लेकिन जो हमारी motor होती है इस motor में जब हम supply देते हैं तो हमने क्या दिया electrical energy दिया और जो हमें आउटपुट में मिलता है मकैनिकल एनरजी हमें इसके आउटपुट में मिलती है मतलब इसके अंदर जो हम सब सप्लाई देते हैं तो उसमें क्या होता है कि अंदर का जो काम होता है वह एक्टिब पावर प्लस रियक्टिब पावर दोनों मिल करके अंदर का जो मेकनिजम है उसको चलाते हैं लेकिन अब इसके मोटर से एक्चुली मोटर क्या होता है मोटर घूमती है घूम करके ही हम इससे जो आउटपुट होता है वो लेते हैं टांसफार्मर में क्या होता है कि इसमें कोई चीज घूमने की या एक जगा से दुसरे जगा जानी कि कोई भी ऐसी condition नहीं होती है लेकिन motor में क्या होता है कि motor का जो rotor होता है वो लगातार घूमता रहता है और वह जो rotor हमारा लगातार घूमता रहता है वह actual में active power की बज़े से ही होगा इसलिए इसको हम working power भी कहते हैं जो हमारी active power होती है मतब जिस power का हम work ले रहे हैं उसी को हम active power बोलते हैं तो यहाँ पर आपने तिप three phase दिया या single phase दिया तो इसके अंदर जो कुछ हो रहा है वह active और reactive power की बज़े से हो रहा है लेकिन जो हमें output में motor की मिल रहा है वह mechanical energy मिल रही है और वह जो हमारी mechanical energy है वह केवल active power ही होती है उसमें reactive power का कोई भी role नहीं होता है तो इसी लिए हमारी motor जो है वह केवल और केवल हमें जो उससे output जो हमें मिल रहा है वह केवल और केवल active power का ही output हमें मिल रहा है इसी लिए जो motor होती है उसकी जो rating होती है वह kilowatt में ही होती है क्योंकि जो भी उपकरण हम चलाते हैं, उसमें क्या होता है, उसकी जो रोटिंग होती है, वह हार्स पावर में होती है, एचपी में होती है, एचपी क्या होता है, एचपी क्या होता है, एचपी क्या होता है, 746 वाट बराबर एक एचपी होता है, तो इसमें देखिए, 746 वा energy जो है वो किस में होती है हमारी किलो वाट में होती है या वाट में होती है दोनों में हो सकती है हमारी तो इसलिए मोटर की जो एक्चुल में जो रेटिंग होती है वो हमारी किलो वाट में होती है तो इसलिए मोटर की जो रेटिंग होती है वो हमेशा किलो वाट में होती है औ अपने दोस्तों के साथ जिससे उनको भी एक concept एक्से से clear हो जाए तो आज इस वीडियों बस इतना ही नमस्कार दोस्तों